नमस्कार, मैं हूं कविता थपलियाल। अगर आप अगर आपने अपने परिवार के सारे सपने आप पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए ये जरूरी है कि आप खर्च से पहले बचत करें और इस बचत को सही जगह इन्वेस्ट करें, क्योंकि सही फाइनेंशियल प्लानिंग ही आपके पैसों को मल्टीप्लाई कर सकती है। परिवार दिवस के मौके पर हम आपको बता रहे हैं कि फाइनेंशियल प्लानिंग की आपकी जिंदगी में क्या अहमियत होती है। इसमें हमारे साथ शामिल हो रहे हैं बीएसई के एमडी और CEO Ashish Chauhan, Wise Invest Advisors के सीईओ हेमंत रुस्तगी और मुंबई के रहने वाले भावेश शाह और उनकी पत्नी प्राची शाह। आप सभी का शो पर स्वागत है। तो आज हम हमारी खास पेशकश में भावेश शाह की फाइनेंशियल प्लानिंग करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आशीष जी, मैं आपके पास आती हूं और आपसे जानना चाहते हैं कि आवाज की इस पहल भारत परिवार दिवस से बीएसई भी जुड़ा हुआ है। आप हमारे दर्शकों को ये बताएं कि एक आम आदमी की जिंदगी में सेविंग्स और सही जगह पर उसका इन्वेस्टमेंट आखिर कितना जरूरी होता है।
जो भारत परिवार दिवस नाम का ये कंसेप्ट CNBC आवाज़ ने बनाया, मुझे काफ़ी खुशी है कि बीएसई उसके साथ जुड़ा हुआ है। और जहाँ तक निवेश का सवाल है तो हर आम हर आम आदमी चाहता है कि उसकी जो जीवन शैली है वो कहीं ना कहीं एक बनी रहे, एक आगे बढ़े और उनकी जो लाइफस्टाइल है उसको मेंटेन कर पाए। तो उसके लिए जो लोग निवेश करते हैं कई कई चीज़ों के लिए करते हैं, अपने खुद के पेंशन के लिए करते हैं, ओल्ड एज पेंशन के लिए करते हैं, हेल्थ कोई इमरजेंसी आ जाती है उसके लिए भी करते हैं, या तो बच्चों की पढ़ाई के लिए करते हैं, बच्चों की शादी के लिए करते हैं। तरह तरह के सामाजिक कार्यों में पैसों की ज़रूरत पड़ती है और उसको जब पैसे अपने पास होते हैं तो हम उसको खर्च कर लेते हैं, जबकि उसको कंजम्पशन कहते हैं। और जब उसको फ्यूचर के लिए निवेश करते हैं आगे कि आगे जाके जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हमें पैसे मिलेंगे। बट आजकल मार्केट में या स्टॉक मार्केट में या कहीं और निवेश करने से आपको न न कि आपके खुद के पैसे वापस भी मिल सकते हैं, लेकिन उस पर आप एक रिटर्न्स भी कमा सकते हो, एक इंटरेस्ट भी कमा सकते हो। तो वो भी एक ज़रूरी है कि आप कहाँ निवेश करते हो, उससे आपकी लाइफस्टाइल कैसे बनी रहती है। तो आम आदमी के लिए ये जो निवेश का मामला है वो बहुत ज़रूरी है, उसको सीखना ज़रूरी है कि उसके पहलू क्या होते हैं, क्या सही है क्या गलत है, कैसे निवेश करना चाहिए, कौन सी उम्र में कहाँ पर निवेश करना चाहिए और कहाँ से कितने रिटर्न्स मिलते हैं, उसके क्या फ़ायदे हैं क्या गैर फायदे हैं, ऊपर से किस तरह के रिस्क का आपको सामना करना पड़ता है। कई बार हमें लगता है कि भाई जहाँ पर भी हम निवेश करते हैं वो सब रिस्क फ्री होता है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं है कि वो रिस्क फ्री हो, और कहीं आ, हमको लगता है ज़्यादा रिस्क है जहाँ के एक्चुअली कम रिस्क होता है। तो ये सब पहलू जान के जो भारत परिवार दिवस है, मेरे हिसाब से पूरा परिवार इसको देखेगा और एक साथ मिलके जब समझेंगे, सुनेंगे, एक्सपर्ट्स की राय लेंगे, तब पता चलेगा कि कैसे हम अपने परिवार की जो लाइफस्टाइल है उसको आगे बढ़ा सकते हैं और मेंटेन कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए।
बिल्कुल, तो इन्वेस्टमेंट के अलग अलग पहलुओं के बारे में ही, उसके तरीकों के बारे में आज हम अपने शो पर बात करेंगे। लेकिन आशीष जी, यहाँ पर यह बताइए कि इन्वेस्टमेंट का अहम हिस्सा है शेयर बाजार भी, लेकिन एक बड़ा तबका है जो इस सेगमेंट में आने से हिचकिचाता है, पैसे लगाने से डरता है, उनसे आप क्या कहेंगे?
आप बेसिकली दो तीन चीज़ें, एक तो यह है कि कैसे आप पास्ट को देखते हैं। जो पास्ट में जो स्टॉक मार्केट ने रिटर्न दिए हैं 1979-80 के हिसाब से जो स्टॉक मार्केट में आपने निवेश किया होता सेंसेक्स स्टॉक्स में, तो सौ रुपये का निवेश आज करीब बीस हज़ार रुपया हो गया। तो करीब आपको 200 गुना रिटर्न्स लास्ट तैंतीस साल में मिलता था। तो ऐसा कोई भी निवेश का कोई एक इंस्ट्रूमेंट नहीं है जो स्टॉक मार्केट की तरह रिटर्न्स देता है। हालांकि आपको एक एक पेशेंस की ज़रूरत है, एक एक तरह से आपको इन अच्छी कंपनियों को सॉर्ट ऑफ सिलेक्ट करके उसके अंदर निवेश करना है और फिर उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडिंग कम करना है, इंस्टेड आपको वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है। तो कई लोग वो जो ये जो स्टोरीज सुनते हैं या तो कई लोग जो ट्रेडिंग करना चाहते हैं, उनसे जो निवेश की जो बात होती है वो कम होती है और ट्रेडिंग की बात ज़्यादा होती है। तो ये जो परिवार दिवस है उसमें बेसिकली यही चीज़ सिखाई जाएगी कि कैसे आप सिलेक्ट कर सकते हो अच्छे स्टॉक्स को या अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स को, और कैसे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा निवेश अच्छा करके अपने रिटर्न्स को बढ़ावा दे सकते हो।
बिल्कुल। आशीष जी, आपके मुताबिक फाइनेंशियल प्लानिंग करने के लिए अपने लक्ष्य कैसे तय करने चाहिए हमें?
फाइनेंशियल प्लानिंग एक्चुअली काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि भारत में करीब 120 करोड़ की जनता में 60 करोड़ के 60 करोड़ से भी ज़्यादा लोग 25 साल से कम की आयु के हैं। तो उनको अपने ओल्ड एज के लिए, पेंशन के लिए, हेल्थ केयर के लिए, अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए, कई चीज़ों के लिए उनको लॉन्ग टर्म में निवेश करना ज़रूरी है। तो उसके लिए फाइनेंशियल प्लानिंग बहुत ही एक अहम हिस्सा है और उसमें हर आदमी ने और हर हर इन्वेस्टर ने सोचना है कि मेरी long term sort of expectation क्या है, उस हिसाब से 20 साल में, 30 साल में मुझे uh, कितने पैसे चाहिए होंगे मेरे जो लाइफस्टाइल है उसको मेंटेन करने के लिए, उसके सामने मैं कितनी बचत करता हूँ और कहाँ कहाँ निवेश करता हूँ, जिससे मुझे उस 20-30 साल के बाद आ, मुझे उतनी ही लाइफस्टाइल मेंटेन करने की एक सुविधा मिले, मेरे पास उतनी आमदनी हो जब मैं काम नहीं कर पाऊंगा या तो काम कम कर पाऊंगा या तो मेरी आमदनी कम होती है, फिर भी मेरी लाइफस्टाइल में कम चेंज हो, मेरे बच्चों के जो मैरिजेज है या उनके एजुकेशन है, उनके खुद के हेल्थ केयर के लिए या पेंशन के लिए, ओल्ड एज पेंशन के लिए मैं कैसे बचाऊं, तो कई इंस्ट्रूमेंट्स मार्केट में होते हैं जिसमें स्टॉक मार्केट मीन शेयर वगैरह की अहम अहम भूमिका है, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, इवन न्यू पेंशन स्कीम आई हुई है जिसमें भी uh, लोग निवेश कर सकते हैं, of course PF provident fund होते हैं और कई तरह के निवेश के एक साधन होते हैं जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स गिने जाते हैं। और कई फिजिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जैसे कि गोल्ड है या सिल्वर है या रियल एस्टेट वगैरह होते हैं। तो जो स्टॉक मार्केट में निवेश करने से आप जो कंपनियों में हिस्सा उसके भागीदार बनते हैं, उनके जो प्रॉफिट होते हैं उसमें भागीदार बनते हैं। और उससे क्या है कि जब आप स्टॉक कंपनी में निवेश करते हो पैसे जॉब्स क्रिएट करने में जाते हैं और भारत में स्वाभाविक है इतना यूथ होगा तो जॉब क्रिएशन की अभी आवश्यकता बहुत है। अगले 20 साल में हमने हर साल डेढ़ करोड़ जॉब क्रिएट करनी है, 20 साल में 30 करोड़ जॉब क्रिएट करनी है और वो जॉब क्रिएट हो सकती है जबकि हम ये जो प्रोडक्टिव एसेट होती है, फाइनेंशियल एसेट्स जैसे स्टॉक मार्केट है या तो डेट मार्केट है, बॉन्ड मार्केट है, म्यूचुअल फंड है, ईपीएफ हो, उसमें या न्यू पेंशन स्कीम, उसमें हम निवेश करें कि जो पैसा फाइनली भारत के विकास में जाएगा, भारत में जॉब क्रिएशन में जाएगा और उससे हमारा भी एक अधिक से अधिक लाभ होगा, क्योंकि हम जब भारत का विकास होगा, जो कंपनीज हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें उसका विकास होगा तो हमारा भी आ, हमें भी ज़्यादा रिटर्न मिलेगा और साथ ही साथ जॉब क्रिएशन भी होगा, तो जो नए बच्चे जॉब्स में जाएंगे तो उन, उनको भी आमदनी मिलेगी और वो भी फाइनली उनके जो आप कमाए हुए पैसे वो मार्केट्स में रोकेंगे, तो उससे कई गुना देश को फायदा होगा।
चलिए, इस खास पेशकश में हमारे साथ जुड़ने के लिए आशीष जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसे कि आशीष चौहान भी बता रहे थे, एक बेहतर लाइफस्टाइल के लिए, अपने परिवार की खुशियों के लिए आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करनी ही चाहिए, जो कि बेहद ज़रूरी है। और बस यही मूल मंत्र लेके हमने ये खास पेशकश आपके लिए आज यहाँ पर इसका आयोजन किया है। हमारे साथ स्टूडियो में एक खास फैमिली भी है, भावेश शाह और उनकी फैमिली हमारे साथ आज स्टूडियो में आई है, जिनकी फाइनेंशियल प्लानिंग हम आज करने वाले हैं। हेमंत रुस्तगी हमारे एक्सपर्ट भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हुए हैं। लेकिन इनकी फाइनेंशियल प्लानिंग शुरू करने से पहले भावेश शाह ने जो अपने लिए थोड़ी बहुत प्लानिंग की हुई है वो कितनी